नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका शर्मा। MAFIA QUEEN के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। देखिए, जो आपकी जान बचाए उसे फरिश्ते से कम तो आप नहीं कहेंगे या उसे भगवान कहेंगे, लेकिन डॉक्टर्स और नर्सेस को आमतौर पर फरिश्ता ही माना जाता है। नर्सेस आपकी सेवा करती हैं, डॉक्टर्स आपकी जान बचाते हैं, लेकिन क्या कभी आपने ऐसा सुना है कि कोई नर्स जो आपकी केयर करे, आपको दवाइयाँ दे, हॉस्पिटल में आपकी पूरी, पूरा ध्यान रखे, लेकिन क्या वो नर्स कभी आपकी जान भी ले सकती है? ऐसा ही मामला बॉस्टन से सामने आया है, जहां पर एक माफिया महिला जिसकी जिम्मेदारी थी कि वो अपने पेशेंट्स का ध्यान रखे, लेकिन फिर उसकी ज़िंदगी में ऐसा क्या होता है जो डिटेल मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि वो एक नर्स से एक ऐसी महिला बन जाती है, एक ऐसी माफिया बन जाती है जो लोगों की जान ले लेती है। बॉस्टन का ये मामला है। जेन टॉपन इस महिला का नाम है। इसको serial killer का टैग भी दिया गया है, इसके अलावा इसके कई और नाम भी हैं। काफ़ी समझदार, सेंसिटिव नर्स एक समय पे ये हुआ करती थी, लेकिन इसके जीवन में कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद एक ये serial killer बन गई। माफिया को बड़ी मर्डर प्रोफाइल्स में गिना जाता है, यानी कि अब इसकी, इसका जो नाम है वो बड़े-बड़े मर्डर प्रोफाइल्स में आता है, जहां पर और लोग भी शामिल हैं जो सीरियल किलर्स हुआ करते थे। एक प्राइवेट नर्स जो वेल्दी फैमिलीज़ को ट्रीट करती थी, यानी कि इस तरीके से काम करती थी जैसे एक प्राइवेट नर्स है, किसी के घर में अगर कोई बुज़ुर्ग बीमार है या कोई बच्चा बीमार है तो वो नर्स फिर उसी का ध्यान रखने के लिए उस घर में रहा करती थी। ऐसा ही काम जेन टॉपन का भी था कि वो किसी घर में जाकर उस बच्चे की या बुज़ुर्ग की देखभाल करती थी, लेकिन उसने देखभाल करने के बजाय लोगों का कत्ल ही कर डाला। आरोप है कि माफिया ने 100 से ज़्यादा पेशेंट्स का कत्ल किया है। ये आरोप तय हुए थे, लेकिन कई केसेस इसमें से निकल, निकल गए क्योंकि उनके सबूत नहीं मिले, तो दोषी जो करार दिया गया वो कुछ कम केसेस थे, लेकिन ये आरोप लगाया गया, इन्वेस्टिगेशन में सामने भी आया कि 100 से ज़्यादा केसेस थे। मॉर्फिन देकर ये लोगों को मारती थी, अपने पेशेंट्स को जहर दिया करती थी, क्योंकि जाहिर सी बात है एक नर्स आपको सिरिंज के थ्रू क्या लगा रही है आप, आप एक आम नागरिक नहीं पहचान सकता जिस, जिसने मेडिकल की पढ़ाई नहीं करी है। 20 साल के करियर में इसने कई लोगों की जान ली। 20 साल का करियर बहुत मायने रखता है, जिसमें आपके पास कई पेशेंट्स आते हैं, कई घरों में आप देखभाल करते हैं। जब ये जुर्म का पर्दाफाश हुआ तो जेन को गिरफ्तार कर लिया गया था, यानी कि काफ़ी टाइम तक ये पता नहीं चल पाया था कि ये लोगों का कत्ल कर रही है, क्योंकि जाहिर सी बात है पॉइजन देकर कत्ल किया जा रहा था तो पता नहीं चल पा रहा था, क्योंकि जाहिर सी बात है जब कोई इंसान बीमार होता है तो लगता है कि वो उसी वजह से मर चुका है, और ये बहुत पहले की बात है।
पूछताछ में उसने कहा कि वो लोगों को मारना नहीं चाहती थी। जब उसे गिरफ्तार किया गया तो उससे काफ़ी ज़्यादा सवाल जवाब किए गए, तो गिरफ्तारी के बाद उसने बोला कि वो लोगों को मारना नहीं चाहती थी, उसका इंटेंशन लोगों को मारना नहीं था। तो आखिर क्या इंटेंशन था? उसने ये बोला कि वो मेंटली इल थी, यानी कि वो स्टेबल नहीं थी, उसका दिमाग कुछ और चाहता था लेकिन वो कर कुछ और जाती थी, उसका दिल कुछ कहता था लेकिन हो कुछ और जाता था, वो उसने अपने पूछताछ में बताया। उसने कोर्ट में पागलपन की दलील पेश की, यानी कि वो दिमागी रूप से स्टेबल नहीं है, पागल है, ये दलील उसने कोर्ट के सामने पेश की, जिसके बाद उसकी दलील को सुना गया, उसे माना भी गया। इसके बाद उसे मेंटल इंस्टीट्यूशन में भेजा गया जहां पर उसकी देखभाल की गई। लेकिन 40 साल बाद उसने उसी मेंटल इंस्टीट्यूट में उसकी मौत हो जाती है। 40 साल तक वो मेंटल प्रिजन में रहती है, वहाँ पर उसकी मौत हो जाती है। अब उसकी पिछली लाइफ की अगर हम बात करें तो ब्रीफ में अगर बताया जाए तो वो ये कि उसकी माँ बचपन में ही उसे छोड़कर चली गई थी, उनको एक बीमारी थी जिस वजह से वो अपनी बेटी का साथ छोड़कर चली जाती है। इसका पिता एक अल्कोहलिक था और दिमागी रूप से अनस्टेबल था। बताया जाता है कि उसे, क्योंकि उसकी एक टेलर की शॉप थी उसके पिता की, वहाँ पर वो अपनी आई लिड्स को सिलता हुआ नज़र आ रहा था, यानी कि वो मेंटली बहुत ज़्यादा अनस्टेबल था, उसे भी पागल खाने भेज दिया गया। वक्त गुजरता गया, फिर जेन का कि ना कोई माँ थी ना कोई पिता था, जिसके बाद उसे अडॉप्ट किया गया, उसका नाम भी बदला गया। जेन उसका बाद का नाम था, पहला नाम उसकी पहली पिछली लाइफ में कुछ और था। जब वो बड़ी हुई तो जाहिर सी बात है प्यार, मोहब्बत, शादी, इन सब के बारे में, फ्यूचर के बारे में सोचना था। इसकी शादी भी तय कर दी जाती है, लेकिन इस जो ये जो मोड़ था जहाँ पर उसकी शादी तय की जाती है, इसके फियांसे ने इसे धोखा दिया। वो बहुत, जिसे कहें कि उसके साथ काफ़ी ज़्यादा गलत व्यवहार किया गया, जिसके बाद से जेन की ज़िंदगी बदलती चली गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक मानना ये है कि दिमागी रूप से वो तभी अनस्टेबल होने लगी थी जब उसने उसे धोखा दिया था। दो बार उसने अपनी जान लेने की कोशिश की, तभी से वो मेंटली डिस्टर्ब होने लगी। उसका मानना है कि वो लोगों को मारना नहीं चाहती थी, लेकिन उसने ऐसा कदम उठाया, लोगों को पॉइजन दिया, उन उसे मारना, लोगों को मारना उसका शौक बनता चला गया, ऐसा उसकी ज़िंदगी में होता चला गया। लेकिन ये पूरी कहानी जब शुरू होती है तो उसकी ज़िंदगी यूँ कहें जब माँ बाप चले गए तो नॉर्मल तो नहीं थी, लेकिन जब उसे अडॉप्ट किया तब से उसकी ज़िंदगी थोड़ी बहुत स्टेबल होने लगी थी। लेकिन जब उसकी ज़िंदगी में वो लवर आया, जब उसने उसे धोखा दिया, वहाँ से उसकी ज़िंदगी फिर मेंटली अनस्टेबल होने लगी। तो यही कहानी का मकसद है बताना कि एक ऐसी चीज़ आपको क्या करने पर मजबूर कर दे ये भी नहीं आप जान सकते, क्योंकि इसका असर यही हुआ कि वो पागल हो जाती है, मेंटल इंस्टीट्यूशन में उसे इंस्टीट्यूट में उसे रखा जाता है, वहाँ पर भी उसकी मौत हो जाती है।
और कहीं ना कहीं उसने कई लोगों के कत्ल भी किए जिनमें उसे दोषी करार ठहराया गया, लेकिन एंड में उसकी मौत होती है एक जेल के अंदर, जहां उसे ये भी नहीं पता होता कि उसने लोगों का कत्ल क्यों किया। तो ये थी बॉस्टन की वो कहानी जहां पर एक serial killer की कहानी मैंने आपको बताई, माफिया जेन की कहानी जो कहाँ से शुरू होती है और जेल में जाकर ख़त्म होती है। अगर ऐसा कोई नाम आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ये कहानी आपको कैसी लगी हो ज़रूर बताइएगा, और Crime Tak पर लगातार आपको सभी अपडेट्स हम देते रहेंगे। धन्यवाद।